नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पर। आज की इस क्लास में हम लोग बात करेंगे लॉज ऑफ केमिकल कॉम्पोजिशन, जिनको हम लोग कहते हैं रसायन संयोग के नियम। जब भी कोई एलिमेंट यानी कि तत्व संयोग करके यौगिक बनाता है तो वो किन नियमों के अनुसार वो संयोग करते हैं और नए यौगिक का वो फॉर्मेशन करते हैं यानी कि निर्माण करते हैं, तो उसके संबंध में कुछ नियम दिए गए थे और उन्हीं नियमों को एक एक करके हम लोग पढ़ने वाले हैं। आज की इस क्लास में रसायन संयोग का प्रथम नियम या पहला नियम, जिसे हम लोग द्रव्यमान सरंक्षण का नियम भी कहते हैं, इसका अध्ययन करेंगे। ठीक है, तो रसायन संयोग के बहुत सारे नियम हैं, उनमें पहला है द्रव्यमान सरंक्षण का नियम और इस नियम के बारे में हम लोग इस क्लास में डिटेल में पढ़ेंगे। ठीक है, तो रसायन संयोग के नियमों में जो पहला नियम है द्रव्यमान सरंक्षण का नियम, इसको देने वाले वैज्ञानिक का नाम है आंतोइन लाउशिए। ठीक है, ये नाम आपको याद रखना है, आंतोइन, आंतोइन लावुशिए, आंतोइन लावुशिए इनका नाम है और इनकी जो डेट है वो सत्रह सौ नवासी, सत्रह सौ नवासी में ये नियम दिया गया था। ठीक है, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं, नाम आपको याद रखना है, डेट आप चाहो तो याद रखो चाहे मत रखो, लेकिन इतना तो याद रखना ही कि लाउशिए ने इस नियम को दिया था। अब नियम क्या है उसको समझिए। इस नियम के अनुसार यानी द्रव्यमान सरंक्षण के नियम के अनुसार जो द्रव्यमान होता है, द्रव्यमान जिसे हम लोग अंग्रेजी में मास बोलते हैं, तो द्रव्यमान सरंक्षण के नियम के अनुसार द्रव्यमान का ना तो निर्माण संभव है, ना तो निर्माण संभव है और ना ही इसका विनाश संभव है। द्रव्यमान का निर्माण और विनाश संभव नहीं है किसी भी फिजिकल और केमिकल रिएक्शन के दौरान। किसी भी भौतिक और रासायनिक प्रक्रम में द्रव्यमान का ना तो निर्माण हो सकता है और ना ही विनाश हो सकता है। फॉर एग्जाम्पल, जैसे मान लो ए ने बी के साथ में रिएक्शन किया और इसने सी और डी का फॉर्मेशन किया, तो शुरुआत में मान लीजिए आपने ए का द्रव्यमान एम ए लिया, बी का द्रव्यमान आपने एम बी लिया, तो अभी आपने टोटल द्रव्यमान कितना लिया, M A plus M B के इक्वल लिया। और रिएक्शन के बाद में इसका मान लीजिए, पहले तो कुछ था ही नहीं, बाद में इसका मान लीजिए एम सी और इसका एम डी बन गया। तो अब अगर मैं M C plus M D करूं, ठीक है, अगर ये पूरा का पूरा खत्म हो गया तो ये दोनों इक्वल हो जाएंगे, ये पूरा का पूरा खत्म होने के बाद में ये बन जाएगा। ठीक है, अगर इन दोनों का मान लीजिए एक किलो लिया हुआ था, इसका भी एक किलो ले, हमने ले लिया होता और बाद में रिएक्शन होने के बाद में मान लो ये ख़त्म हो गए तो इन दोनों का दो, मिला के दोनों का दो ही किलो बनेगा, ना तो कम बनेगा ना ज़्यादा बनेगा। अगर ये बच गया होता तो ये थोड़ा बहुत कम होता। कहने का मतलब ये है कि पूरी रिएक्शन के दौरान द्रव्यमान का ना तो निर्माण हो सकता है ना ही विनाश हो सकता है। अगर हमने रिएक्टेंट दो किलो लिए हैं और ये ख़त्म हो रहे हैं तो उत्पाद भी दो ही किलो बनेंगे। अगर हमने रिएक्टेंट दो किलो लिया और एक किलो रिएक्टेंट बच गया रिएक्शन के बाद में, तो इस तरफ आप देखोगे तो ये एक किलो ही बनेगी, यानी इस पूरी रिएक्शन का टोटल द्रव्यमान उतना ही रहेगा जितना हमने स्टार्टिंग में लिया था। ठीक है, ये हो गया हमारा द्रव्यमान सरंक्षण का नियम। <clears throat>